नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज के इस वीडियो में कुछ सवालों का मैं जवाब दूँगा दोस्तों, और उन्हीं सवालों के जवाब के तहत आपको मैं आपका PENSION का कैलकुलेशन समझाऊँगा। आपको अगर 15,500 MSP हमारा हो जाता है तो किस तरीके से सिपाही से लेके सूबेदार मेजर तक के PENSION में फर्क आएगा, और किस तरीके से सर्विस PENSIONER ही नहीं बल्कि फैमिली PENSIONER के भी PENSION में फर्क आएगा, और किस तरीके से Arrear का कैलकुलेशन हो सकता है उसके बारे में समझाऊँगा दोस्तों। तो दोस्तों, वीडियो काफी फ्यूचर की चीजों से जुड़ा हुआ है, काफी ऐसी चीजें हैं जो काल्पनिक हैं, ऐसी चीजें हैं जो हो सकता है आने वाले समय में हो, या ये भी हो सकता है कि आने वाले समय में ना हो। तो इसलिए आपको ये चेतावनी है कि आप अगर इस तरीके का वीडियो नहीं देखना चाहते हैं कि आपका PENSION अगर ये हुआ तो इतना होगा, इस तरीके का वीडियो है ये, तो आप इसी समय वीडियो को यहीं से छोड़ दें, क्योंकि आगे मैं आपको जस्टिफाइड तरीके से समझाऊँगा कि अगर 5200 से 15500 अगर MSP होता है तो किस तरीके से PENSIONER का PENSION में फायदा होगा। तो दोस्तों, मुझे सवाल पूछे जाते हैं, उन्हीं सवाल के जवाब के तहत आज का ये वीडियो है। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ सवाल हैं जो मैं आपको दिखा दूँ। ये जो सवाल आप देख पा रहे हैं जिसमें सवालकर्ता ने ये पूछा है, सर 15,500 सर्विस PENSION में होगा तो फैमिली PENSIONER को कितना होगा, प्लीज रिप्लाई। अगला जो सवाल आप देख पा रहे हैं, समान MSP के लिए पैसा कहाँ से आएगा, OROP का पैसा तो किस्तों में दे रहा है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल जायज बात है। जब OROP का पैसा ही किस्तों में मिल रहा है तो समान MSP यानी कि 15,500 उसका पैसा कहाँ से आएगा, बिल्कुल वाजिब सवाल है, उसका भी जवाब आपको दूँगा। और अगला सवाल जैसे देख, देख पा रहे हैं दोस्तों, ये हो ही नहीं सकता because OROP 1 सितंबर 2008 से मिली थी। ये OROP नहीं MSP के बारे में बोल रहे हैं। Because MSP 15,500 को सरकार यह कोई कोर्ट नहीं दे सकता, यानी कि इनका कहने का यही मतलब है कि इतना साल हो गया तो जो चीज 2008 में लागू था उस चीज का आज हम जब मांग रहे हैं तो कोई सरकार या कोर्ट दे ही नहीं सकता। तो चलिए इन्हीं सवालों के साथ आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में दोस्तों। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि क्या EQUAL MSP संभव नहीं है, पैसा कहाँ से आएँगे, फैमिली PENSIONER को कितना, बाकी का PENSION कैसे बढ़ेगा, सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में बिल्कुल कैलकुलेटेड और जस्टिफाइड तरीके से। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सिपाही से लेकर के सूबेदार मेजर तक एक्स ग्रुप हो वाई ग्रुप हो का MSP समझिए, कैसे बढ़ेगा PENSION समझिए। अब सबसे पहले तो जो सवाल पूछा गया था कि पैसे कहाँ से आएँगे और दूसरा क्या EQUAL MSP संभव है, इसको मैं बता देता हूँ। बिल्कुल संभव है, बिल्कुल संभव है। अगर मान्य कोर्ट से आदेश मिल जाए या सरकार की इच्छा शक्ति हो तो बिल्कुल संभव है। अब आगे पैसे कहाँ से आएँगे, OROP का Arrear तो जब किस्तों में दिया जा रहा है तो MSP अगर इतना ज्यादा बढ़ जाएगा तो कैसे पैसे आएँगे। अब आपको मैं एक एग्जाम्पल के साथ समझाऊँगा। मान लीजिए हमारे कई सारे पूर्व सैनिक हैं जिनके दो बच्चे या बच्चियाँ हैं। चलिए दो बच्चे थे, दो बच्चों में से आज से लगभग पांच साल पहले एक बच्चे की या बच्ची की शादी हो गई। एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझा रहा हूं, बिल्कुल समझ जाएंगे आप। पांच साल पहले एक बच्चे की शादी हो गई जिसमें आपने दस लाख रुपया उधार लिया और शादी कराई। जिससे उधार लिया उसको आपने बोला कि मैं बीच बीच में आपको छह महीने एक साल में पेमेंट करता रहूंगा, पांच सात साल में पूरा कर दूंगा। अब आपने क्या किया कि बीच में कभी पेमेंट किया कभी किया नहीं, लेकिन आज जब आप देख रहे हैं कि उनको पांच लाख रुपए देना बचा हुआ है अभी भी, और आने वाले दो महीने बाद आपके दूसरे बच्चे की शादी है जिसमें भी आपको दस लाख रुपए की जरूरत है। अब आप समझिए, जो पांच लाख रुपए पिछले पांच साल से जो आपने पेमेंट करने के बाद जो पेंडिंग पड़ा है उसको पेमेंट करने में आपको कितनी तकलीफ होगी? बिल्कुल तकलीफ होगी, क्योंकि वो गुजरा हुआ पैसा है, उसको पेमेंट करने में आपको तकलीफ होगी। लेकिन आने वाली जो शादी है, दस लाख रुपए लगने हैं, उनके लिए आप मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि वो समय आने वाला है, दो महीने बाद या छह महीने बाद आने वाला है। उसके लिए आपके पास प्लानिंग करने का समय है। आप ये सोच सकते हैं कि अमुक जगह पर मेरा फ्लैट है या मेरा प्लॉट है, उसको बेचूंगा, दस लाख रुपए शादी में लगाऊंगा। या आप ये सोच सकते हैं कि मेरा छत का मरम्मत का काम करना है, उसके लिए पांच लाख रुपए रखे हैं, उसको इस साल नहीं करता हूं, अगले साल करूंगा और ये पांच लाख रुपए मैं इसमें लगाऊंगा। तो इसलिए जब फ्यूचर की प्लानिंग करनी हो तो किया जा सकता है, लेकिन जो पुराना बीत गया, अगर यहीं पर आप बोलेंगे कि Arrear की बात बोलेंगे तो शायद संभव नहीं है MSP का Arrear. लेकिन अगर आप बोलेंगे कि आज के डेट में MSP लागू हो और आज के आगे की का पैसा दिया जाए, पीछे का ना दिया जाए, तो उसमें संभावनाएं हैं। तो इसलिए मैं ये सारी चीजें समझा रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। समझ गए होंगे कि कैसे आने वाले समय में जो है फ्यूचर के पैसे जो है मिलने संभव हो सकते हैं। अब जैसे आप देख पा रहे हैं दोस्तों, सिपाही सत्रह साल, सूबेदार वाई ग्रुप तीस साल और फैमिली पेंशनर्स का मैं आपको समझाऊंगा। करंट PENSION मान लीजिए किसी एक सिपाही का अठारह हजार आठ सौ सात है, किसी का बीस हजार दो सौ है, किसी का इक्कीस हजार है। अब इनके PENSION में आगे कैसे फर्क पड़ेगा, किस तरीके से बढ़ोतरी होगी। अगर मैं OROP थ्री की बात करूं जो कि दो हजार चौबीस में हमें मिलना है, अगर उसमें मान लीजिए उन्नीस हजार पांच सौ रुपए, उन्नीस हजार पांच सौ रुपए अगर हमारा एवरेज PENSION निकलता है सिपाही सत्रह साल का, ये निकलता है बावन सौ रुपए MSP के हिसाब से। तो यही चीज अगर पंद्रह हजार पांच सौ MSP के हिसाब से निकलना पड़े दोस्तों तो चौबीस हजार छह सौ पचास रुपए होगा, चौबीस हजार छह सौ पचास रुपए होगा। वो कैसे होगा, क्योंकि हमारे, अ, MSP में बढ़ोतरी होगी दस हजार तीन सौ की, क्योंकि पांच हजार दो सौ हम ऑलरेडी ले रहे हैं, दस हजार तीन सौ की बढ़ोतरी होगी, उसका आधा अगर हम इसमें जोड़ दें तो चौबीस हजार छह सौ पचास हो रहा है। तो OROP थ्री में बावन सौ रुपए के हिसाब से ये होगा, अ, एवरेज PENSION सिपाही का, और पंद्रह हजार पांच सौ के हिसाब से ये होगा। तो डिफरेंस कितना हो जाएगा, जो सिपाही अठारह हजार आठ सौ सात रुपए ले रहा है उसका PENSION में डिफरेंस हो जाएगा पांच हजार आठ सौ फोर्टी थ्री का, पांच हजार आठ सौ फोर्टी थ्री का। अब मैं ये डिफरेंस इसके साथ निकाल रहा हूं, ठीक है, इसके साथ नहीं निकाल रहा हूं, इसके साथ निकाल रहा हूं, इसलिए ये पांच हजार आठ सौ फोर्टी थ्री निकला। अब जो सिपाही बीस हजार दो सौ ले रहा था उसका कितना होगा, चार हजार चार सौ पचास रुपए, चार हजार चार सौ पचास रुपए। और जो सिपाही इक्कीस हजार ले रहा था मान लीजिए PENSION, तो उसका कितना होगा? छत्तीस सौ पचास रुपए, छत्तीस सौ पचास रुपए। यही चीज अगर मैं सूबेदार की बात करूं, इकतीस हजार एक सूबेदार ले रहा था, तैतीस हजार एक सूबेदार ले रहा था और एक सूबेदार पैंतीस हजार पांच सौ पचास ले रहा था मान लीजिए। अब सूबेदार का मान लीजिए बत्तीस हजार पांच सौ रुपए हो जाता है OROP थ्री में, OROP थ्री में पांच हजार दो सौ MSP के हिसाब से हो जाता है बत्तीस हजार पांच सौ। लेकिन यही अगर पंद्रह हजार पांच सौ MSP के हिसाब से हो जाए तो इक्यावन सौ पचास रुपए, पांच हजार एक सौ पचास रुपए उसमें ऐड हो जाएंगे, सैंतीस हजार छह सौ पचास रुपए बनेगा ये, ये बनेगा सैंतीस हजार छह सौ पचास रुपए। तो बढ़ोतरी कितनी हुई? जिन सूबेदार को इकतीस हजार रुपए बेसिक PENSION मिल रहा था उनकी बढ़ोतरी हुई छह हजार छह सौ पचास रुपए की बढ़ोतरी हुई। यही चीज अब मैं फैमिली पेंशनर्स के हिसाब से समझाऊंगा दोस्तों। फैमिली पेंशनर्स का जिनका अठारह हजार आठ सौ सात रुपए था ऑर्डिनरी रेट में फैमिली PENSION, उनका आज के डेट में इक्कीस ग्यारह हजार दो सौ पचासी है। और किसी को हो सकता है बारह हजार एक सौ बीस भी मिल रहा है, किसी को हो सकता है कि बारह हजार छह सौ रुपए भी मिल रहा है। अब हम फैमिली PENSIONER का OROP थ्री में इसके हिसाब से अगर हम कैलकुलेशन करें तो मान लीजिए ग्यारह हजार सात सौ रुपए होगा, पैंतीस सौ पांच रुपए का, थ्री फाइव जीरो फाइव रुपए का बढ़ोतरी होगा, इक्कीस सौ नब्बे रुपए, इक्कीस सौ नब्बे रुपए। अब Arrear का यहां हम बात ना करें क्योंकि Arrear OROP थ्री मान लीजिए डिले से मिलता है, हालांकि माननीय कोर्ट का आदेश है जो पिछली बार सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि OROP थ्री का इक्वलाइजेशन में जो है समय नहीं लगना चाहिए, ये आदेश माननीय कोर्ट ने दिया है। अगर इस तरीके से सरकार करती है तो Arrear बहुत ज्यादा नहीं बनेगा, लेकिन फिर भी छह महीने, आठ महीने या एक साल तो डिले होने के चांसेस हैं। तो ऐसे कंडीशन में दोस्तों जितना महीना डिले होगा उसी हिसाब से आपका Arrear बनेगा। तो दोस्तों ये तो आपने समझा कि किस तरीके से अगर बावन सौ के बजाय पंद्रह हजार पांच सौ MSP होता है तो बढ़ोतरी हो सकती है। कैसे होगी? किसी के में हो सकता है पांच हजार आठ सौ तियालीस रुपए की बढ़ोतरी हो, किसी के में हो सकता है छत्तीस सौ पचास रुपए की बढ़ोतरी हो। तो एक जैसा बढ़ोतरी सबको नहीं मिलेगा, आप समझ गए होंगे। OROP टू में या OROP ONE में भी सबको एक जैसा बढ़ोतरी नहीं मिला, जिसकी वजह से सबका Arrear एक बराबर नहीं हुआ, क्योंकि सबका PENSION अलग अलग है। जितना जिसका PENSION है उस हिसाब से आगे जब OROP थ्री में कोई एक अमाउंट सेट होगा उसके हिसाब से जो डिफरेंस होगा उस हिसाब से उनके PENSION में बढ़ोतरी होगी। तो आप अभी समझ गए होंगे दोस्तों कि अगर MSP 15,500 हो जाता है तो किस तरीके से आने वाले दिनों में OROP थ्री में बावन सौ और 15,500 में डिफरेंस आ सकता है, ये मैं बोल रहा हूं अगर हो जाता है तो। हालांकि इतना जल्दी हो जाए कि OROP थ्री में इसका असर पड़े ये संभावना बहुत कम है। माननीय दिल्ली हाईकोर्ट से भी अगर फैसला आ जाए तो हो सकता है मसला सुप्रीम कोर्ट जाए, वहां से भी फैसला आ जाए तो बहुत जद्दोजहद के बाद हो सकता है कि मिल जाए। अब इससे जुड़ता हुआ आगे की जो बात है दोस्तों, अगर MSP का Arrear मिले तो कब से मिलेगा?
आप MSP का Arrear का अगर इंतजार कर रहे हैं, अगर MSP के Arrear के बारे में सोच रहे हैं दोस्तों, तो ये संभावनाएं बिल्कुल कम है, क्योंकि सितंबर 2008 से MSP लागू है। अगर सितंबर 2008 से अगर हम Arrear सोचें और कितने लोग उस बीच में PENSION चले गए, कितने अभी भी सर्विंग हैं, सभी का अगर हम Arrear का कैलकुलेशन करें दोस्तों, तो मैंने पिछले एक लगभग आज से 8-10 महीने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कैलकुलेशन किया था, लगभग 1.5 लाख करोड़ रुपए जो है Arrear के लिए लगेंगे, MSP के Arrear के लिए, उससे भी ऊपर 1.5 लाख करोड़ से भी ऊपर पैसे लगेंगे। लेकिन वो रहा Arrear. लेकिन सरकार को अगर Arrear ना देना पड़े और सिर्फ आगे का देना पड़े, जैसे मैंने आपको बच्ची के शादी के साथ कंपेयर करके समझाया था, तो आगे का पैसा मैनेज हो सकता है, क्योंकि आगे बजट धार्य करना है सरकार को, तो बजट में मान लीजिए 10 ऐसे एक्सपेंडिचर हैं जहां में से पांच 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 परसेंट भी अगर लेकर के यहां ऐड किया जाए तो MSP अगर बढ़ता है तो इस तरीके से अगर सरकार पर दबाव पड़ता है मान्य कोर्ट का या किसी तरीके से, तो इस तरीके से आने वाले समय में MSP का बढ़ा हुआ PENSION दिया जाना संभव कहीं ना कहीं हो सकता है, लेकिन पीछे का Arrear मिल जाए ऐसा संभावनाएं बहुत कम है। तो दोस्तों अभी आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से, चाहे आप सिपाही हैं, चाहे सूबेदार मेजर हैं, चाहे एक्स वाई किसी भी ग्रुप के हैं, चाहे आप फैमिली PENSIONER हैं, अगर MSP 15,500 हो जाता है 5200 से बढ़कर, या तो फिर कोई भी अमाउंट हो जाता है, अगर बढ़ोतरी हो जाती है तो किस तरीके से हमारे PENSION में उसका असर हो सकता है। एक जैसा असर सबके PENSION में नहीं होगा दोस्तों, जैसे आपने देखा कि अलग-अलग अमाउंट की बढ़ोतरी सबके PENSION में इस तरीके से हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में इसी कैलकुलेशन के साथ आया था दोस्तों। आगे और कोई जानकारी दायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।